राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ के वरिष्ठ प्रचारक एवं संघ के अखिल भारतीय प्रचार प्रमुख माननीय सुनील आंबेकर जी द्वारा लिखित पुस्तक राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ स्वर्णिम भारत के दिशा-सूत्र the RSS for the twenty first century का हिंदी अनुवाद है। संघ के बारे में जानने, समाज के साथ संघ के चिंतन एवं संघ के संपूर्ण दृष्टिकोण को समझने के लिए ये पुस्तक बेहद उपयोगी है। पुस्तक में दस अध्याय शामिल हैं, जिनमें संघ की भावभूमि, संघ की मूल अवधारणाएं, संघ की कार्यप्रणाली, भारत का इतिहास, हिंदुत्व का पुनरोदय, जाति प्रथा और सामाजिक न्याय, संघ परिवार, भूमंडलीकरण के दौर में आधुनिकता एवं पारिवारिक संबंधों का सातत्य और महिला आंदोलन जैसे अध्याय शामिल हैं। राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ स्वर्णिम भारत के दिशा-सूत्र पुस्तक विचारों का एक प्रवाह है, जिसमें बेहद मूल्यवान जानकारियों का समावेश है। इस पुस्तक में स्पष्ट किया गया है कि संघ समाज पर शासन करने वाली एक शक्ति नहीं, बल्कि समाज को सशक्त बनाने के लिए संघ निरंतर कार्य कर रहा है। संघ समाज के सभी समुदायों के बीच कार्य करता है। विभिन्न मत, पंथ और धर्म से अलग संघ राष्ट्रीय अस्मिता के लिए कार्य करता है। संघ संपूर्ण समाज को समझने वाली भाषा को बोलता है। उसके मूल में मातृभूमि की सेवा का भाव सबसे प्रमुख है। पुस्तक में संघ के संस्थापक परम पूजनीय डॉक्टर केशव बलिराम हेडगेवार जी के जीवन से जुड़े अनेक प्रेरणादायक प्रसंगों का उल्लेख किया गया है। छब्बीस दिसंबर उन्नीस सौ चौंतीस को जब गांधी जी संघ के वर्धा शिविर में पहुंचे तो वहां की व्यवस्था देखकर दंग रह गए। जब गांधी जी ने डॉक्टर साहब से स्वयंसेवक की परिभाषा के बारे में पूछा तो डॉक्टर साहब ने उत्तर दिया, मैं उसे स्वयंसेवक मानता हूं जो स्वयं की प्रेरणा से प्रसन्नता पूर्वक सबके प्रति सद्भाव रखते हुए राष्ट्र कार्य करने को तत्पर रहता है। मेरा ध्येय है ऐसे स्वयंसेवक तैयार करना है। इस संगठन में नेता और स्वयंसेवक में कोई भेद नहीं होता। पुस्तक में भारत के गौरवशाली इतिहास का उल्लेख करते हुए लिखा गया है कि भारत के इतिहास की समझ मूल स्रोतों के आधार पर बननी चाहिए, न कि पश्चिम की सीमित दृष्टि से प्रभावित व्याख्याओं के आधार पर। भारत सामाजिक व्यवस्थाओं पर आधारित देश, यहाँ की परिवार व्यवस्था, यहाँ के उत्सव और कुंभ जैसे धार्मिक पर्व हमारी मूल्यवान सामाजिक सांस्कृतिक धरोहर हैं। पुस्तक में कहा गया है कि भारतीय ज्ञान पद्धति की श्रेष्ठता को वर्षों तक छुपाकर रखा गया। आयुर्वेद और योग सूत्र आधारित स्वास्थ्य प्रणाली को अत कचरा ज्ञान कहकर उसका मजाक उड़ाया गया, जबकि आज सारा विश्व योग, ध्यान और आयुर्वेद के महत्व को स्वीकार कर रहा है।
इतना ही नहीं, सारी दुनिया आज संस्कृत के ग्रंथ में निहित ज्ञान को समझने को आतुर है। देववाणी कही जाने वाली संस्कृत भाषा के बारे में पुस्तक में कहा गया है कि संघ की ज्ञान और शिक्षा परिकल्पना में संस्कृत का महत्वपूर्ण स्थान है। संघ का मानना है, विद्यालय स्तर पर ही बच्चों की मातृभाषा में शिक्षा देने के साथ साथ संस्कृत भी पढ़ाई जानी चाहिए। संघ का मानना है, संस्कृत एक भाषा ही नहीं, बल्कि हमारी संस्कृति की अभिव्यक्ति है। हिंदुत्व को सरल तरीके से परिभाषित करते हुए पुस्तक में कहा गया है कि हिंदुत्व में समन्वय, सहमति और सह अस्तित्व तीन प्रमुख सूत्र समाहित हैं। हिंदुत्व शांति, लोकतंत्र, खुशहाली और द्वंद्व मुक्त जीवन जीने की व्यवस्था है। हिंदुत्व सभी पूजा पद्धतियों के सह अस्तित्व में विश्वास रखता है। हिंदुत्व राजनीतिक सत्ता पाने का साधन नहीं है, बल्कि राष्ट्र की सेवा का साधन है। सह अस्तित्व की विचारधारा में विश्वास जताने वाला संघ परिवार की सहभागिता पर जोर देता है। इसीलिए संघ की सह कल्पना सदैव एकीकृत, रचनात्मक और दीर्घकालिक रही है। संघ परिवार संगठनों के माध्यम से सहभागी लोकतंत्र का एक प्रभावी मॉडल विकसित करने पर जोर देता है। पुस्तक में कहा गया है कि आज के युग में इस्लामिक आतंकवाद पूरी दुनिया के लिए बड़ा खतरा है। पृथ्वी पर शांति के लिए आतंकवाद को पूरी तरह से समाप्त करना जरूरी है। आतंकवाद के विरुद्ध सभी को मिलकर मुहिम चलानी होगी, तभी इससे मुक्ति मिलेगी। संघ का स्पष्ट मत है, स्वतंत्र भारत में कट्टरपंथियों का कोई स्थान नहीं होना चाहिए, क्योंकि कट्टरवाद के कारण ही देश का विभाजन हुआ था। संघ आज एक बड़ा जन आंदोलन है। बड़ी संख्या में लोग इसके साथ जुड़ते जा रहे हैं। भारतीय जनमानस के बीच में संघ का एक विशिष्ट स्थान है। संघ का जन्म देशभाव और राष्ट्र के विषय में चिंतन करने से ही हुआ है। ये प्रेरणादायक पुस्तक संघ की विशेषताओं के साथ बेहद रचनात्मक जानकारी प्रदान करती है। संघ की विचारधारा और उसके कार्यों को समझने के लिए यह पुस्तक बहुत उपयोगी है।